नमस्ते everyone, I am yoga master Praveen. आशा करता हूँ कि आप सभी लोग स्वस्थ हैं, खुश हैं और अपनी योगा की प्रैक्टिस आप डेली कर रहे हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं so please like, share and subscribe ताकि आप हमें भी अपनी ब्लेसिंग्स दे सकें। आज की हमारी जो वीडियो का जो टॉपिक है वो है कि कई बार हम जब बैक बेंड की प्रैक्टिस करते हैं तो उसके अंदर some student they even they have they have the experience कि बैक बेंडिंग की प्रैक्टिस करते समय उनको कभी Fainting का होना या जैसे कि कभी डार्कनेस का आना एंड uh, ये कुछ ऐसे सिम्टम्स हैं जो बैक बेंड की प्रैक्टिस के दौरान होते हैं। तो technically we will try to understand why this thing is happening, ऐसा क्यों होता है और how we can remove and how what are the precautions and what are the remedies behind it, तो उनको हम ठीक कैसे करेंगे। So this is overall is a lack of technique और lack of awareness about back bending posture. देखिए बैक बेंड का जितने भी जो हमारे जो पोस्चर्स होते हैं, चाहे वो बैक बेंड आप बैठ कर कीजिए या फिर आप लेट कर कीजिए, खड़े होकर कीजिए, नी पर कीजिए, तो ऑलमोस्ट बैक बेंड को करने के अपने कुछ टेक्निक्स हैं और कुछ कोर प्रिंसिपल्स उसके हैं, जिसके अंदर सबसे इंपॉर्टेंट जो आपका पार्ट रहता है कि आप अपनी नेक की मूवमेंट को कैसे यूज़ करते हो। Because whatever the things I mention in beginning, जो मैंने बिगिनिंग में मेंशन किया कि ये सिम्टम्स क्यों होते हैं कि अंधेरी का आना या कभी एकदम से चक्कर का आ जाना, डिजीनेस होना, एग्जॉस्ट फील करना, ऐसा क्यों होता है? ऐसा होता है जब हम प्रॉपर तरीके से अपनी नेक की मूवमेंट को यूज़ नहीं कर पाते हैं। जैसे कि आपने कोई भी बैक बेंड का पोस्चर लिया, एग्जाम्पल मैं आपको कैमल पोस्चर के अंदर मैं आपको बताऊंगा। आपने कोई भी कैमल का पोस्चर किया, उसका मॉडिफिकेशन वो कोई भी हो सकता है, चाहे वो एक बेसिक लेवल हो, चाहे वो थोड़ा एक इंटरमीडिएट लेवल हो या एक उसका एक एडवांस लेवल हो या कोई भी ऐसी वेरिएशंस। तो आपको थोड़ा सा ध्यान देना आपकी नेक की तरफ। नॉर्मल जो मिस्टेक करते हैं हमारी बैक बेंड की प्रैक्टिस के अंदर, वो क्या होता है कि जब हम आपने कोई भी बैक बेंड की प्रैक्टिस को लिया तो नॉर्मल हमारी नेक की पोजीशन कई बार ऐसे चली जाती है। जब आप इस पोजीशन को देखेंगे, if I am maintain and fix this position, जब मैं वापस आऊँगा तो आप देखेंगे कि शोल्डर जो है वो श्रिंक हो जाते हैं, यहाँ पर स्क्वीज हो जाते हैं। जब आपके शोल्डर श्रिंक होंगे, स्क्वीज हो जाएंगे, तो आपकी नेक को इनफ स्पेस नहीं मिल पाएगा उसको मूव करने के लिए। तो सबसे पहली चीज कि आपको अपनी नेक को रिलीज करना है। नेक रिलीज कैसे होगी? जब आप अपने शोल्डर को रिलीज करेंगे। तो उनको हम अपने टेक्निकल भाषा में बोलते हैं कि शोल्डर अवे फ्रॉम ईयर या फिर शोल्डर ड्रॉप डाउन। तो आप जब भी कोई भी प्रैक्टिस करें इस तरह की जहां पर आपको नेक को ड्रॉप करना है, तो आप शोल्डर को थोड़ा नीचे की तरफ रखें। वाई? जब आप शोल्डर नीचे रखेंगे आपकी नेक को इनफ स्पेस आपको मिलेगा। उसके बाद चलो स्पेस भी मिल गया, स्पेस मिलने के बाद फिर आपको नेक की पोजीशन कैसे लेकर जानी है। जैसे आपने ड्रॉप डाउन किया शोल्डर को, नेक आपको लेंथन करके रखना है, क्योंकि neck is also part of our spine. Neck जो है सर्वाइकल, वो भी हमारी स्पाइन का एक हिस्सा है, तो नेक को भी आप पूरा हैंग ना करें। अब यहां पर ये कि नेक को किस तरीके से आप नेक का जो पार्ट है उसको लेंथन करें और फिर आप उसको ड्रॉप बैक करें जितना आप उसको कर पाए। फिर क्वेश्चन ये भी होगा कि सर कि जब हम when we are trying we are not able to stay for a long time, हम इसको ड्रॉप बैक करते हैं लेकिन हम लंबे समय तक उसमें होल्ड नहीं कर पाते हैं। Why? The reason behind it, क्योंकि उस समय मसल में उस तरह की स्ट्रेंथ नहीं है, तो अब धीरे धीरे आप उस स्ट्रेंथ को बढ़ा सकते हो।
एग्जाम्पल, अगर आप पोस्चर कर रहे हो कि drop your shoulder down and when you are going back bend, किसी भी, चाहे वो लोअर बैक हो, मिडल हो, अपर हो, कोई भी वो एक्सपेक्ट वो हो सकता है, तो आप ड्रॉप डाउन कीजिए, फिर आप धीरे से नेक को आप ड्रॉप ऐसे कीजिएगा, उसको हैंग मत कीजिएगा, just try to be like this. If you are not able to hold for long time, example आपने पोस्चर को, अ, थर्टी सेकेंड होल्ड करना है, तो आप क्या करेंगे कि आप अपनी नेक को कोशिश करो जितना लंबा समय तक आप होल्ड कर पाए इजीली। एग्जाम्पल फाइव सेकंड आप लेंथन करके रखिए, फिर आप ड्रॉप कर दीजिए, फिर आप कोशिश कीजिए फाइव सेकंड, फिर आप ड्रॉप कर दीजिए। So with this way slowly slowly the strength will build up. अब जैसे कि हमने स्क्वीज किया, अब स्क्वीज करने से क्या होता है कि आपके जो नेक के आसपास की जो मसल्स हैं या जो वेन्स हैं, जो, अ, ब्लड सर्कुलेशन के लिए जो, अ, महत्वपूर्ण होती हैं, तो उन वेन्स के ऊपर वो इम्पैक्ट आता है और वो वेन्स कहीं ना कहीं स्टिमुलेट हो जाती हैं। तो इसीलिए क्या होता है कि जब आप बैक बेंड की प्रैक्टिस के दौरान अगर आपके मसल स्क्वीज होती हैं तो it will impact your blood circulation और फिर इनफ ब्लड जो है वो ब्रेन की तरफ नहीं जा पाता है। इसी का ही रीज़न होता है कि we have the feeling of, कभी हम एग्जॉस्ट फील करते हैं, डिजीनेस महसूस करते हैं, या फिर हमें Fainting की ऐसी फीलिंग्स होती हैं, डार्कनेस का आ जाना, तो बैक बेंड के अंदर इस तरह के सिम्टम्स होना बहुत ही संभाविक है। रीज़न क्या है? मेन रीज़न वो मैंने आपको बताया कि कैसे आपको अपनी नेक को रिलीज रखना है, शोल्डर को कैसे आपको रखना है। एक तीसरी गलती और भी हो जाती है यहाँ पर, वो होता है कि आम जब हमारा स्ट्रेंथ लेवल बढ़ता है, when you are feeling strength level is increasing, so that time we start holding our breath. हम अपनी सांस को रोक लेते हैं वहाँ पर। श्वास को कभी भी आपको नहीं रोकना है। जब भी आप कोई भी पोस्चर आप होल्ड करें, ब्रेथ को बिल्कुल कंटिन्यूस लेवल पर लेते रहें, इनहेल एक्सहेलेशन करते रहें, लंबा गहरा श्वास आप कोशिश कीजिएगा। जैसे जैसे आपकी स्ट्रेंथ बढ़ती है उसमें आपकी ब्रेथ जो वो शॉर्ट होना वो शुरू हो जाती है। तो आप कैसे, अ, डि-, वो करेंगे कि आपका ये जो लेवल है किसी भी पोस्चर का वो ठीक है, तो आप अपनी ब्रेथ को चेक करते रहिए। जब आपका लगे कि आपकी ब्रेथ बिल्कुल नॉर्मल है, एक कंफर्टेबल लेवल पर, इसका मतलब कि आप बिल्कुल अपनी लिमिट के हिसाब से उस पोस्चर के अंदर आप जा रहे हैं। और देखिए बाकी जो बैक बेंड से रिलेटेड और भी बहुत सारी चीज़ें हैं कि आपको अपनी स्पाइन को पूरा वार्म अप आपको करना है, अलग-अलग जो, अ, मसल्स की प्रैक्टिस है या जॉइंट की जो प्रैक्टिस है वो भी आपको करनी है, स्पाइन को लेंथन करके आपको जाना है, वो भी बहुत सारे अलग-अलग पार्ट है। लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट जो पार्ट मैंने आपको बताया उसको आप ज़रूर ध्यान दीजिएगा जब भी आप अपनी बैक बेंड की प्रैक्टिस करें, चाहे आप उसे अपनी कोई भी वो सिटिंग की प्रैक्टिस हो, ये नहीं होना चाहिए इस तरीके से आप जाओगे। नी के ऊपर जस्ट मैंने आपको एक कैमल पोस्चर का मैंने आपको एक एग्जाम्पल दिया, या लेट कर भी कोई भी आप कोबरा की कोई भी वेरिएशन है, आप ऐसे हैंग मत कीजिएगा अपनी नेक को, शोल्डर ड्रॉप डाउन, स्पाइन को लिफ्ट कीजिए, उसके बाद you have to drop your head back. आप अपनी नेक को सीधा रखिए और उसके बाद देखिए कि आप कितना मैक्सिमम आप ड्रॉप बैक कर सकते हो, लेकिन नेक के पार्ट को, नेक इन इस पार्ट को, सर्वाइकल पार्ट को लेंथन, उसके बाद you have to drop your head back and you will feel the difference in between your practice. जैसे आप हैंग करते हो और लेंथन करके जाते हो, you can feel the difference. आप ऑब्जर्व भी करके देखना and then you will find the, uh, difference in between the both practice.
So I hope you like this video. अगर आपकी वीडियो ठीक लगे तो आप जितने भी आपके जो योगा प्रैक्टिशनर हैं, चाहे वो प्रैक्टिशनर हैं चाहे वो टीचर्स हैं, तो सभी को आप बताइए। ये एक थेरापेटिकल वे है किसी भी प्रैक्टिस को करने के लिए और बहुत ही यूजफुल ये टेक्निक आपकी रहेगी किसी भी बैक बेंडिंग की प्रैक्टिस के अंदर। So thank you so much. नमस्ते, हरिओम, ओम शांति। और अगर आप हमारे साथ किसी भी ऑनलाइन सर्टिफिकेट कोर्स के साथ जुड़ना चाहते हो तो you can even contact with us. We are providing regular classes, short courses, long courses, teacher training courses, तो आप उसके लिए भी हमारे साथ जुड़ सकते हो। So thank you so much. नमस्ते, ब्लेसिंग अस।